स्वागत है आपका ब्रेक के बाद हमारे खास प्रोग्राम aapki baat में, और आज चर्चा करने के लिए हमारे साथ खास मेहमान हैं mantri prasad naithani जी। नैथानी जी, आप बात कर रहे हो कि दबाव बनाती है पीडीएफ, इस तरह की चर्चा चलती है, लेकिन चर्चा तो ये भी चलती है कि पीडीएफ कमज़ोर है। पीडीएफ अगर मजबूत होती तो आज इस तरह की स्थिति ना होती, कोई अफवाह कांग्रेस के खेमे से नहीं निकल सकती थी।
नहीं, ऐसा नहीं है। देखिए, वो कांग्रेस का अपना अंदरूनी मामला है।
हम्म।
हमारा पीडीएफ का तो जो मतलब है वो ये हम कमज़ोर नहीं है।
हम्म।
हम कमज़ोर होते तो क्या सरकार बनाते?
हम्म।
हम जब मजबूत हुए तब तो सरकार बनी।
हम्म।
तो ऐसा नहीं है, पीडीएफ कमज़ोर बिल्कुल नहीं है।
हम्म।
और जो हमारी अपनी कार्यप्रणाली है वो बिल्कुल पारदर्शिता है, लोकतांत्रिक है और सबकी राय से कोई निर्णय, हमारा जो निर्णय है वो अकेला कोई निर्णय नहीं होगा।
हम्म। हम्म।
जो भी निर्णय होगा वो सबका एक साथ का निर्णय है। तो उस दृष्टि से हमारा ये मानना है कि ये जो अफवाहें उड़ाते हैं या उड़ती हैं, ये तो तब देखा जाएगा जब हकीकत सामने आएगी।
हम्म।
पहले ही अगर कह दो कि बाघ आ रहा, बाघ आ रहा और घर छोड़ दो, तो उनमें तो हम लोग हैं नहीं।
हम्म। क्यों, कई बार तो ऐसी स्थिति बन गई थी कि आपको नहीं लगता कि सत्ता दल के विधायक ही धरने के ऊपर बैठ जाए?
नहीं, देखिए, सत्ता दल के, देखिए, देखिए मेरी बात सुनिए, सत्ता दल के विधायक का मतलब ये नहीं है कि वो बिल्कुल हर चीज़ को जो है वो अपने क्षेत्र की भी बात ना उठाए, ये तो बिल्कुल गलत है।
और ऐसा भी पहली बार हुआ। हम्म। हम्म।
सत्ता दल के विधायक का पूरा अधिकार है कि अगर सरकार में है वो और उसकी बात को अगर नहीं माना जा रहा है तो वो लोकतांत्रिक तरीके से अपनी बात कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। नहीं, लोकतांत्रिक तरीका भी ऐसा क्या कि ऐसा तो पहली बार इतिहास में, उत्तराखंड के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ कि चौदह पंद्रह विधायक एक साथ धरने पर बैठ गए।
नहीं, चौदह पंद्रह विधायक कोई नहीं बैठे धरने पे, ऐसे तो कोई नहीं।
क्यों क्यों सब हरीश धामी वगैरह, मनोज तिवारी वगैरह सब लोग धरने पर बैठे थे वो लोग?
नहीं नहीं, धरने पे नहीं बैठे वो, उन्होंने बाकायदा अपनी एक बात रखी है।
हम्म। हम्म।
धरने की तो बात ही नहीं आई, वो तो बात रखी उन्होंने मुख्यमंत्री जी के सामने।
हाँ, इसके साथ एक चीज़ और, एक चीज़ और अफवाह उड़ी कि कुछ विधायक दिल्ली पहुंचे सीएम साहब की कुर्सी बचाने के लिए। तो क्या आपको नहीं लगता कि आपने कहा बाघ आया बाघ आया, इतनी सारी स्थिति हो गई और आप कह रहे हो कि कुछ ऐसी बात ही नहीं थी?
अरे भाई, ये तो अफवाह उड़ी है ना।
हम्म।
अब कुर्सी किसकी, कुर्सी बचाने क्या कुर्सी कोई हवा में उड़ रही है क्या? कुर्सी तो
तो ऐसी नहीं, ऐसे ऐसी जो अफवाह उड़ी थी वो भी एक अफवाह थी। हम्म।
देखो ऐसा है, कुछ खबरें जो होती हैं वो प्लॉटेड होती हैं, कुछ खबरें प्रायोजित होती हैं कि ऐसा चला दो।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अब जो जिसको चलाना है चलाए भैया, हमारा तो विजन सीधा स्टेट का है।
हम्म। हम्म।
स्टेट के विकास के सवाल पर पीडीएफ का कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होगा।
हम्म।
विकास हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता है और उसके लिए हम किसी भी सीमा तक जा सकते हैं। हमारा मानना ये है कि अभी बीच में वैसे अगर देखा जाए तो हम जैसे बहुत सारे कहते हैं कि साहब पीडीएफ दबाव बनाता है।
हम्म।
हम क्या दबाव बनाते हैं? जब सरकार बनी हमने पीडीएफ बनाया।
हम्म।
सरकार बनने पे जो कमिटमेंट हुआ था कि दिनेश धनई को मिनिस्ट्री में रखा जाएगा, वो ड्रॉप किया गया।
हम्म। हम्म।
उस समय हम हमने हम लोगों ने उस तरीके की बात नहीं की।
हम्म। हम्म।
उसके बाद मुझे कृषि मंत्रालय मिला था, बिना मेरी कंसर्न के कृषि मंत्रालय हटा दिया गया, हमने कुछ नहीं बोला।
हम्म। हम्म।
उसके बाद दुर्गापाल जी के साथ बदतमीजी हुई, उसमें भी हमने बात की कि भाई इसको मेटलाइज करो, उस समय हम चुप रहे।
हम्म। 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 हम्म।
उसके बाद हमारे सुरेंद्र राकेश जी के साथ बात हुई, फिर कभी कोई कुछ बोल दे, कभी कोई कुछ बोल दे, तो उन सब चीज़ों को हमने गौण रखा।
हम्म। हम्म। हम्म।
बहुत सारे लोगों ने ये चला रखा कि पीडीएफ जो है वो जो है अपने दबाव बना करके काम निकाल रहे हैं। हम क्या काम निकाल रहे हैं भाई, हम तो स्टेट के लिए।
नहीं नहीं, ये तो मेरे सवाल का जवाब हो गया ना, जो आपने सब मामले ये गिनाए, क्या आपको नहीं लगता कि कमजोरी है सब ये? दिनेश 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 झरे दिनेश धने वाले पे क्या वादा हुआ था?
नहीं, कमजोरी नहीं है, नहीं नहीं, देखिए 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 कमजोरी नहीं, देखो वो तो आ, मेरी मेरी बात सुनिए, मेरा स्टैंड आज भी है, हमारे पीडीएफ का स्टैंड आज भी है कि दिनेश धनई जी को जो है वो मंत्रिमंडल में शामिल किया जाए, वो आज भी है, आज भी है।
दिनेश धने जी वाले पे जो वादा हुआ था। हम्म। हम्म। हाँ, पहले पहले दिन से चर्चा थी ये। हाँ, तो अब क्या आप तो दो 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 साल निकलने वाले हैं।
नहीं, दो, दो साल निकलने वाले हैं, चाहे कितने साल निकले, सवाल इस बात का है कि जो अगर कोई गलती कर रहा है तो उसकी गलती को हम बोलते जाएंगे कि आपने गलती की है।
हम्म। हम्म।
और सीमा एक चीज़ होती है, एक सीमा तो हर चीज़ की होती है ना, तो उस दृष्टि से हमारी तरफ से तो कभी पहल ऐसी नहीं होगी ना।
हम्म। हम्म।
हम ये कह रहे हैं कि साहब अलाना करो फलाना करो, हम तो ये कह रहे हैं कि विकास के मुद्दे पे पीडीएफ बाकायदा समर्थन कर रहा है।
लेकिन लेकिन
बाकी जो, जो जाने की बात कर रहे हैं, आने की बात कर रहे हैं, ये कांग्रेस का अंदरूनी मामला है, ये वो जाने, हमको इसमें कोई दखल अंदाजी की ज़रूरत नहीं है, ना हम चाहते हैं।
हम्म। खबर तो ये भी उठती है कि पीडीएफ कहता है कि विजय बहुगुणा जी मुख्यमंत्री रहेंगे तो हम कांग्रेस के साथ हैं, नहीं हम कांग्रेस का साथ छोड़ देंगे।
नहीं, ऐसा कहीं नहीं हुआ, ऐसा किसी ने नहीं कहा।
समर्थन विजय बहुगुणा जी के साथ है या कांग्रेस के साथ है?
नहीं, देखिए, हमने समर्थन कांग्रेस को किया है, सवाल व्यक्ति का नहीं है, सवाल एक विचारधारा का है।
हम्म। हम्म।
कांग्रेस ने बहुगुणा जी को अपना मुख्यमंत्री बना करके भेजा, ठीक है, हमने तो नहीं कहा कि बहुगुणा जी को मुख्यमंत्री बनाओ, हमने तो नहीं कहा।
हम्म।
तो उस दृष्टि से कांग्रेस ने भेजा, हमने कहा ठीक है चलते हैं, काम करते हैं। आज कांग्रेस अगर कोई निर्णय लेना चाहती है तो कांग्रेस का अपना अंदरूनी मामला है, वो वो जाने। हम तो अपना निर्णय देखेंगे, हम अपना सोचेंगे कि हमको क्या करना है।
हम्म।
अभी तो ऐसी कोई बात है नहीं। हमारा तो साफ कहना है कि हमारा इन चीज़ों से कोई लेना देना नहीं है, ना हम इस विवाद में पड़ना चाहते हैं। हमारा स्टैंड ये है कि स्थिरता कायम होनी चाहिए और उसके बाद जो निर्णय आएगा उस निर्णय के बाद हम अपना निर्णय करेंगे।
हम्म। क्या निर्णय होगा अगर कोई इस तरह की बात आती है?
जो भी निर्णय होगा वो हम, वो तो उनका अपना अंदरूनी मामला है, हमारा निर्णय अभी नहीं होगा।
नहीं, क्या आपको नहीं लगता कि अगर इस तरह की कोई घटना हो जाती है, हालांकि ऐसा कुछ है नहीं है, तो जो स्थिरता वाली बात आप कर रहे हो उसमें कहीं ना कहीं
नहीं, कहीं ना कहीं क्या बल, वो तो पहले तो मुझे लगता नहीं कि ऐसी कोई बात होगी।
हम्म।
अगर ऐसी बात कहीं है, क्योंकि जब मैं तिवारी जी के मंत्रिमंडल में रहा तो उस समय भी ये अफवाहें उड़ती रही, तिवारी जी आज गए कल गए, आज गए कल गए, आज गए कल गए, पाँच साल चले गए।
हम्म। हम्म।
तिवारी जी पाँच साल नहीं गए।
हम्म।
तो उस समय तो कोई पीडीएफ पीडीएफ था नहीं, उस समय तो एब्सोल्यूट मेजोरिटी कांग्रेस की थी।
हम्म। हम्म।
आज हम सब समर्थन में हैं, तो हम हमारी भी एक सीमाएं हैं, उन सीमाओं तक हम भी देखेंगे।
हम्म। हम्म।
अगर उसके बावजूद भी अगर कोई स्टेट हित की बात नहीं होगी तो उस, उस तब देखा जाएगा, तब सोचा जाएगा।
हम्म।
हमारा विजन जो है, हमारा जो टारगेट है वो स्टेट का भला है, हमारा अपना व्यक्तिगत भले से कोई मतलब नहीं है। स्टेट सुरक्षित रहेगा तो हम सब सुरक्षित हैं।
हम्म।
अगर स्टेट में अव्यवस्था रहेगी, स्टेट की जनता को वो लाभ नहीं मिलेगा जिस चीज़ के लिए हमको भेजा गया, तो फिर उसमें उस पद पे रहने का कोई मतलब नहीं होता।
हम्म। हम्म, इसमें एक, एक बात और है, जो आपने ये मामले बताए, चलो ठीक है आप पीडीएफ साथ है, कांग्रेस के साथ है, लेकिन लोकायुक्त वाले मामले पर क्या हुआ? कई बार आपकी तरफ से बयान है पीडीएफ की तरफ से कि कुछ भी संशोधन होता है तो हम संशोधन को स्वीकार नहीं करेंगे, हम खंडूरी जी वाला लोकायुक्त मानेंगे। आखिर में क्या हुआ? कई बार बैठक कैंसिल हुई आपकी और फिर आखिर में वही हुआ कि आपने केंद्र वाले लोकपाल के अकॉर्डिंग उसे लोकायुक्त को बनने दिया।
नहीं देखिए, ऐसा दो बातें।
हम्म।
पहली बात तो ये है कि खंडूड़ी जी ने जो लोकायुक्त बिल बनवाया उसके लिए मैं उनको बधाई देता हूँ कि लोकायुक्त बिल का आने का जो कारण है वो भ्रष्टाचार को का डेवलपमेंट है, उसको रोकने का है।
हम्म। हम्म।
हम उस पर ये नहीं जानना चाहते कि उन्होंने गलत किया।
हम्म।
लोकायुक्त बिल आया, हमने तो साफ कहा, पीडीएफ ने साफ कहा, हमारे साथियों ने, कि पहले आप इसको एक्सेप्ट करते हैं हम।
हम्म।
अब जब सूट सिल दिया, क्योंकि उसके पीछे कॉज है, हमने बिना कॉज के नहीं कहा। पिछली बार भाजपा सत्ता में थी और कांग्रेस विपक्ष में थी।
हम्म।
मैंने उसकी प्रोसीडिंग देखी है जब वो बिल पास हुआ, उसमें जो आपका संशोधन प्रस्ताव था, उस संशोधन प्रस्ताव पे बिना चर्चा के सर्वसम्मत इस बिल को पास किया गया, प्रस्ताव पास करके केंद्र को भेजा गया।
हम्म। हम्म।
तो उस समय कांग्रेस भी तो इन्वॉल्व थी।
हम्म।
अब उसको पास करके महामहिम राष्ट्रपति जी से सैंक्शन हो गई और आज वो यहाँ पे आ गया। अब उसको अगर हम ये कहें कि नहीं साहब इसमें संशोधन की आवश्यकता है, तो उसमें क्रेडिबिलिटी जो है वो कांग्रेस की भी खत्म होती कि उस समय आपने सर्वसम्मत प्रस्ताव क्यों होने दिया, उसमें जो संशोधन प्रस्ताव था उस पर क्यों टर्न डाउन किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उस बात को मद्देनजर रखते हुए हमने इस स्टैंड को लिया कि जो चीज़ बन करके आ गई है उस चीज़ पे उस पे ना नुकुर नहीं होनी चाहिए।
हम्म।
जब हम कोई गलत काम कर ही नहीं रहे हैं तो चाहे दस दस लोकायुक्त बिल आ जाए, उसमें क्यों घबराना, कुछ भी हो जाए, हम क्यों डरें उस चीज़ से।
हम्म। हम्म।
तो सवाल इस बात का है कि जो चीज़ आ गई बन करके, उसको जब सूट सिल दिया आपने, सिला दिया सूट, तो पहले करो ये ढीला है, ये टाइट है, अरे पहले उसको पहनो तो सही, उसके बाद देखो।
हम्म। हम्म। तो फिर मतलब लोग कांग्रेस को तो लोकपाल बिल का इंतजार था ना?
नहीं नहीं, कांग्रेस को लोग नहीं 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 देखिए, कांग्रेस को लोकपाल बिल का इंतजार कतई नहीं था और ना हमको था।
कांग्रेस को केंद्र में लोकपाल बिल का इंतजार था। हम्म। हम्म। हम्म।
लोकपाल बिल तो पार्लियामेंट ने एकदम उसको प्रोड्यूस किया कि भाई अन्ना हजारे जी आमरण अनशन पे बैठे हैं और जो उनका लोकपाल बिल था उसको उस केंद्र सरकार ने एक्सेप्ट किया।
हम्म।
और विपक्ष की जो पार्टी है केंद्र में, भारतीय जनता पार्टी है, उसने भी इसका समर्थन किया।
हम्म।
अब यहाँ पे भी भारतीय जनता पार्टी के लोग जो हैं, चाहे वो खंडूड़ी जी हों, चाहे निशंक जी हों, चाहे भगत सिंह कोश्यारी जी हों, चाहे उनका संगठन हो, जब उनकी हेड पार्टी ने, जो मुख्य जो लोग हैं, उन्होंने केंद्रीय नेतृत्व ने इस चीज़ को एक्सेप्टेंस दे दी है कि लोकपाल बिल सही है, तो उस लोकपाल बिल में यहाँ पर फिर कोई बात नहीं बचती है कि भाई इसको हम एक्सेप्ट करें इसको छोड़ें।
हम्म। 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 हम्म।
वो लोकपाल बिल एक्सेप्ट किया गया है। उसमें जो अब जो चीज़ें आएंगी उन चीज़ों में सारी चीज़ें रखी जाएंगी।
हम्म।
जो आया है बन करके उसमें सब लोग दायरे में हैं।
हम्म।
जो हमारा परशु था वो ये था कि सारे लोगों को उसमें दायरे में आना चाहिए। खंडूड़ी जी ने जो लोकायुक्त बिल बनाया वो गलत नहीं था, मैं नहीं मानता, मैं गलत नहीं था वो, उनका स्टैंड बिल्कुल सही है, मैं आज भी कह रहा हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन जब लोकपाल बिल पास हो गया है और पार्लियामेंट ने पास कर दिया है और वो एक ऑर्डिनेंस बन गया है, तो उसको भारत के संविधान के अंतर्गत हर राज्य की ये प्रतिबद्धता है कि लोकपाल बिल को एडॉप्ट किया जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ये हमारा सौभाग्य है, मुख्यमंत्री जी ने इस पे इनिशिएटिव लिया, हमारी सरकार ने, और ये हमारा राज्य पहला राज्य है जो लोकपाल बिल को एक्सेप्ट करके उसको।
हम्म। हम्म। तो उसकी तो वजह वही हो गई ना, सबसे पहले इनिशिएटिव अगर उन्होंने लिया तो उसकी वजह भी वही हो गई, क्योंकि लोकायुक्त वाले मामले पर चर्चा चली रही थी, राजनीति चल रही रही थी, पीडीएफ भी कुछ बोल रहा था, भाजपा भी कुछ बोल रही थी, कांग्रेस भी कुछ बोल, बार बार मीटिंग भी कैंसिल हो रही थी।
नहीं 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 देखिए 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 पीडीएफ पीडीएफ देखिए देखिए मीटिंग नहीं, मीटिंग कैंसिल होने के कई कारण हैं, मीटिंग कैंसिल होने के कई कारण हैं।
नहीं नहीं, बार बार मीटिंग भी तो कैंसिल हो रही थी।
एक मीटिंग में तो हम ही नहीं पहुंच पाए, हम अपने क्षेत्र में थे, मेरे साथी लोग नहीं पहुंच पाए, लेकिन हमारा जो स्टैंड था वो गलत नहीं था।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमारा स्टैंड आज भी गलत नहीं है। हम तो ये कह रहे हैं कि कोई भी कानून बने, क्योंकि भ्रष्टाचार एक ऐसा कीड़ा है जिसका समाधान होना चाहिए, और अगर इस पे कंट्रोल नहीं होता है तो अराजकता होगी जो अन्य जगह हो रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसका समाधान ये बहुत ज़रूरी है। मैं अन्ना हजारे जी को बहुत धन्यवाद दूंगा, अप्रिशिएट करता हूँ मैं उनको।
हम्म।
और मुझे लगता है कि जो उन्होंने स्टैंड लिया है उस स्टैंड पे आज हिंदुस्तान ही नहीं बल्कि हिंदुस्तान की एक साख गई है कि हिंदुस्तान के अंदर ऐसे लोग भी पैदा हैं हुए हैं जिन्होंने कि इस चीज़ को कन्फाइंड करने के लिए अपनी जान तक अड़ा दी, जान की परवाह नहीं की।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ये भी हमारे हिंदुस्तान का लोकतंत्र का तकाजा है कि केंद्र सरकार ने जो हमारी केंद्र में कांग्रेस की सरकार जो आपके संयुक्त सरकार रही यूपीए की, उन्होंने इस चीज़ को एक्सेप्ट किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो बिल्कुल लोकतांत्रिक तरीका है हिंदुस्तान में और आज उसी के बल पर हिंदुस्तान कायम है, साख जिंदा है और ये होना बहुत ज़रूरी है। तो लोकपाल पे तो अब कोई ऐसी बात ही नहीं रही है।
नहीं, अब सवाल एक और है, समय भी बहुत कम है। अब पीडीएफ का क्या स्टैंड रहेगा? 2014 चल रहा है, तीन साल लगभग बचे हैं पीडीएफ कांग्रेस के गठबंधन वाली सरकार को उत्तराखंड के अंदर। क्या देखते हो आगे किस तरह का स्टैंड पीडीएफ का रहेगा?
देखिए, हमारा स्टैंड तो आज भी क्लियर है।
हम्म।
हमारा स्टैंड ये है कि पीडीएफ का हमारा स्टैंड ये है कि जो विकास जो है वो अवरुद्ध नहीं होना चाहिए, विकास तेज़ गति से चलना चाहिए।
हम्म। हम्म।
हमारा स्टैंड ये भी है कि जो हमारे जो साथी हैं उनको जैसे दिनेश धने हैं, उनको जो है मंत्रिमंडल में नहीं लिया गया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जो हमारे अन्य साथी हैं जिनको कि कैबिनेट मंत्री का दर्जा प्राप्त है, चाहे उसमें हमारे प्रीतम नहीं प्रीतम पवार जी तो हमारे कैबिनेट मंत्री हैं और हरीशचंद्र दुर्गापाल जी कैबिनेट मंत्री हैं, लेकिन जो हमारे तीन अन्य साथी हैं, हरिदास जी हैं, सरबत करीम अंसारी जी हैं और दिनेश धने जी हैं, इनके पास जो पोर्टफोलियो हैं उन पोर्टफोलियो में अब आपने किसी को उसका निगम का अध्यक्ष बना दिया और उसके पास कोई कोई पावर ही नहीं है, तो ऐसी पावर का क्या फ़ायदा है?
प्रीतम पवार जी हो। हम्म। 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 हरिदास जी और सर, सरबत करीम अंसारी जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो उस पावर से बढ़िया तो अपना लाल बत्ती की गाड़ी कोई ज़रूरी है, गाड़ी तो सबके पास है आज के ज़माने में।
तो इन तीनों को भी कैबिनेट में लाने की बात कर।
हमारा कहना यह है कि इन साथियों को भी जो है इनको पावर मिलनी चाहिए ताकि
हम्म। पावर किस लिहाज से मिलनी चाहिए? कैबिनेट में, कैबिनेट की मांग करोगे?
विकास के लिए कैबिनेट के हमारे वही मानना है, हमारा ये कहना है कि कैबिनेट में जो है ये हमारे साथियों को बाकायदा इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए।
हम्म। तो फिर कैसे होगा?
तो उस रूप में अब ये होगा स्पेस भी नहीं वो वो जाने, लेकिन हमारा जो स्टैंड है वो आगे का स्टैंड ये है कि पहले तो हम ऐसी कोई बात नहीं कर रहे हैं, हम ऐसी कोई बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन अगर जो ये उछल कूद करते रहते हैं तो इस इस उछल कूद में भैया हम हम, हम मरने के लिए तो तैयार हैं नहीं।
इतने तो स्पेस भी नहीं है। हम्म। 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 हम्म।
हमने तो हमको तो जनता ने इसलिए भेजा है कि हम विकास की बात करें और उस विकास के बाद में जो एक जिसको कहते हैं कि एक लोकतांत्रिक तरीका है, जो फ्रेमवर्क है, वो फ्रेमवर्क होना चाहिए।
हम्म। तो फिर कहाँ विकास की बात रह गई? अगर आप सातों के सातों को ही आप कैबिनेट में ले आओगे तो फिर विकास अलग हो गया, फिर सत्ता की चाशनी अलग हो गई।
नहीं नहीं, मेरा कहने का मतलब नहीं, देखिए देखिए देखिए, सत्ता की चाशनी अलग है और विकास की बात अलग है।
हम्म। हम्म।
हम सत्ता की चाशनी की बात नहीं कर रहे।
सत्ता की चाशनी की बात हो गई, फिर अगर आप सातों को ही कैबिनेट में लाओगे तो?
हम हम ये कह रहे हैं, हम ये, नहीं नहीं, हम ये कह रहे हैं कि जो इनको जो इनको जिस चीज़ के लिए बनाया गया है, इनको पूरी पावर दी जानी चाहिए, इनको ताकत दी जानी चाहिए।
हम्म। निगम में पावर देनी चाहिए। हम्म।
ये नहीं कि उनके पास कोई फ़ाइल ही नहीं आ रही है, उनको कोई अधिकारी नहीं पूछ रहा।
हम्म।
अब दिनेश धने जी को गढ़वाल मंडल विकास निगम का चेयरमैन बना दिया, ठीक है, ऐसे गणेश गोदियाल जी को भी बनाया गया था।
हम्म। हम्म।
लेकिन गढ़वाल मंडल विकास निगम हो चाहे कुमाऊं मंडल विकास निगम का चेयरमैन हो, इनके पास कोई पावर ही नहीं है।
हम्म।
ये एक चपड़ासी को ना लगा सकते हैं ना हटा सकते हैं, न ये किसी फाइल पे डिसीजन ले सकते हैं, बोर्ड जो तय करेगा।
हम्म। हम्म।
तो ये जो स्थिति है, इस स्थिति को भी संभालने की आवश्यकता है, चाहे वो कोई भी हो।
हम्म। कब उठाएँगे इस मांग को?
अगर ये हमने बात की है, इसमें हमने बात रखी है कि भाई किसी को भी बनाइए आप।
हम्म।
अब मान लो किसी ने किसी को आपने कॉरपोरेशन का चेयरमैन बना दिया, उसका कोई पावर ही नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो भाई जब पावर ही नहीं है तो क्यों बना रहे हो? ये गाड़ी तो सबके पास, तो गाड़ी तो एक साधारण से आदमी के पास भी है,
हम्म। उसके ऊपर से भी लाल बत्ती हट गई अब तो।
उसके उसके ऊपर से लाल बत्ती हट गई, वो तो संवैधानिक वो बात है, कानून की बात है।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन जहाँ तक सवाल पावर का है, किसी भी व्यक्ति को अगर आप बनाते हो उसको पूरी पावर दी जानी चाहिए।
हम्म।
अगर आप किसी को नौकरी देते हो तो उसको पूरी नौकरी दी जानी चाहिए। ये नहीं कि उसको अधमरा करके छोड़ दो, पहले उसको डेली वेजेज पे लगाओ, फिर उसको एडॉक करो, फिर उसको परमानेंट करो, तो पता चला उसकी ज़िंदगी उसी में कट गई।
हम्म। हम्म।
इसी बात पे कांग्रेस, हमारी जो कांग्रेस के साथ समर्थन की बात आई है, वो ये है कि अब जो भी काम करना है उसको बाकायदा फ्रेमवर्क में होना चाहिए और सही तरीके से होना चाहिए।
हम्म। आधा समय तो निकल गया इस इन सभी गठजोड़ में।
आधा समय कहाँ निकला, अभी तो केवल दो साल होने जा रहे हैं और दो साल के अंदर होने की बात मैं कह रहा हूँ कि हम ये बताना चाहते हैं कि चाहे वो आपके बेरोज़गारी के मामले पे बेरोज़गारी भत्ता हमारी सरकार ने अलॉट किया।
दो साल तो हो गए, दो साल होने जा रहे हैं। हम्म। नहीं नहीं, वो विकास की बात नहीं कर रहे हैं हम, मेन ये कर रहे हैं कि पीडीएफ के अंदर जो ये आपसी गुटबाजी, मतलब कहीं ना कहीं गुटबाजी भी ना कहूँ, उस आपने उस दिनेश धनी जी को अकेला छोड़ दिया, कई बार उन्होंने इस मामले उठाए, लेकिन आपने ये तो उनका पक्ष नहीं रखा थी ठीक से।
नहीं नहीं, धने, दिनेश धने जी को अकेले नहीं नहीं नहीं, देखिए दिनेश धने जी को अकेला नहीं छोड़ा।
हम्म।
दिनेश धने जी के बारे में तो हम आज भी लड़ रहे हैं, हमारी तो आज भी लड़ाई है कि भाई इनको क्यों नहीं, इनको क्यों ड्रॉप किया गया।
हम्म। हम्म।
सवाल तो इस बात का है, सवाल नियत का है।
हम्म।
अगर किसी के साथ कोई कमिटमेंट है, वो कमिटमेंट पूरा किया जाना चाहिए, तो वही बात वही है।
हम्म। कमिटमेंट तो पूरा हुआ नहीं। हम्म।
लेकिन हम चाहते तो हम कुछ भी कर सकते थे ना, उत्पाद जैसे बहुत सारे कर रहे हैं, हमने वो भी नहीं किया, क्योंकि हमारा जो विजन है पीडीएफ का वो ये है कि पहले स्टेट का भला होना चाहिए, स्टेट का भला होना चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
हमारा भला हो ना हो, लेकिन स्टेट का भला होना चाहिए।
हम्म।
अगर चाहते हम तो हम उसी बात पे उठा पटक कर सकते थे और आज भी कर सकते हैं, लेकिन हमारा विजन पीडीएफ का ये नहीं है कि हम केवल सत्ता के लिए जो है साथ में हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम स्टेट के लिए साथ में हैं, स्टेट के हित के लिए साथ में, स्टेट के बेरोजगारों के हित के लिए साथ में, स्टेट की जल जंगल और ज़मीन के सवाल पर विकास के साथ में, सरकार बनाने के साथ में।
हम्म। हम्म।
इसलिए नहीं है कि हमारा भला कैसे हो, इसलिए हमारा कतई विजन नहीं है।
हम्म।
सरकारें आती और जाती हैं, लेकिन जो मिशन होता है उस मिशन पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया नैथानी जी समय देने के लिए aapki baat के अंदर। पीडीएफ का जो स्टैंड अब तक रहा, पीडीएफ के स्टैंड की बात नैथानी जी ने कही कि विकास के मुद्दों पर पीडीएफ ने कांग्रेस को समर्थन दिया था, लेकिन बावजूद इसके जिस तरह की बात इन्होंने कही, कहीं ना कहीं कमज़ोरी भी पीडीएफ की जाहिर हुई, क्योंकि दिनेश धने को पद न मिलने वाली बात हो, कैबिनेट में न लाने वाली बात हो, सुरेंद्र राकेश के पीछे कांग्रेस के विधायक के पड़ने वाली बात हो, कई सारे ऐसे मामले देखने को मिले इन पौने दो साल के अंदर। कहीं पीडीएफ दबाव बनाता हुआ दिखा तो कहीं पीडीएफ कमज़ोर भी दिखा, लेकिन बावजूद इसके समर्थन जारी है। और इस पूरे मामले के ऊपर जिस तरह का स्टैंड रहा है तो कहीं ना कहीं पीडीएफ भी चाहता है कि सरकार सतत चलती रहे, कहीं भी सरकार में विंगटन वाली स्थिति पैदा ना हो। नमस्कार।